आज देखिए जो देश में परिस्थितियां हैं मैं चाहते हूँ कि दो तरे से आप इनको समझें सबसे पहले तो जो आपकी अपनी परिस्थिति है जो आपका अपना जीवन है जो आपका अपना संगर्श है जो रोज सुभे से शाम को जिन समस्याओं का आप सामना करते हैं जिस तरह से आप हर रोज आपके सामने एक तरह से एक लड़ाई होती है क्योंकि महंगाई कितनी बढ़ गई है बेरोजगारी कितनी बढ़ गई है चाहे परिवार में कितने भी लोग कमाने निकलें पूरा नहीं होता जब त्योहार होता है, कुछ खरीदना पड़ता है, बच्चों की फीज भरनी पड़ती है या कोई बिमार पर जाता है, उसका इलाज करना पड़ता है तो मुश्किले ही मुश्किले लगती है सामने और आज कल देश में जो आम आदमी है उसके लिए जीना ही बहुत मुश्किल हो गया है हर स्तर पर, परिस्तितियां ऐसी बन गई है कि जैसे आप खास तोर से अपने समाज को देखें तो आपकी एक जल, जंगल, जमीन की एक संस्कृती है मेरी दादी जी, इंद्रा जी हमेशा कहती थी कि उनके दिल में सबसे ज़्यादा आदर आपकी संस्कृती के लिए इसलिए था क्योंकि आपकी संस्कृती में चाहे जल हो, चाहे जमीन हो, चाहे जंगल हो उसे बहुत आदर से, प्राकृती को बहुत आदर से और प्राकृति के जो खुद की जो प्राकृति के नियम्त हैं उनका आदर करते हुए आपने अपने जीवन बे नियम बनाई तो दादी ची हमेशा कहती थी कि सबसे जादा वे आदिवासी संस्कृति का आदर करती थी इसलिए जब देश्वतंत्र हुआ और जब हमारा सम्विधान बना तो उस सम्विधान में खास तोर से सब को समान अधिकार मिला ताकि चाहे वो आदिवासी हो, चाहे दलित हो, चाहे छोटा सा किसान हो कहीं, चाहे अपना कोई कारूबार करता हो या फिर कोई बड़ा बिजनस करता हो, या प्रधान मंत्री हो, या मंत्री हो, या कोई रईस आदमी हो सबका एक समान अधिकार इस सम्विधान ने हमें दिया और इस सम्विधान को बनाने के लिए हमारी आजादी के लिए हमारे एक बड़े-बड़े महापुर्श लड़े तो इस सम्विधान ने अगर आपको कुछ दिया है तो ये जल, जंगल, जमीन का का जो अधिकार है वो दिया है, वोट का अधिकार दिया है, समानता का अधिकार दिया है, आरक्षन का अधिकार दिया है, अब आप जानते ही हैं, आपने देखा होगा, कि भाजपा के कई नेता, कई मंत्री, कई जो चुनाओ के उमिद्वार है, जगे जगे में जाकर कह रहे ह कि वो सम्विधान को बदलना चाहते हैं, देखा है आपने, सुना है तीवी पे देखा, अच्छा वो सब कह रहे हैं कि हम सम्विधान बदलना चाहते हैं, मोदी जी जब मंच पे आते हैं तो कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप इनका इतिहास देखो, और द दस सालों से किस तरह से इन्होंने देश में अपना राद चलाया है, तो जो करने जा रहे हैं, वो बात हमेशा वो अपने छोटे नेताओं से, मंत्रियों से कहीं कहीं बुलवा देते हैं, और सबसे पहले शुरू में उस बात को नकारते हैं, तो शुरू में क्या कहते हैं कि चलो एक उमीदवार से कहलवा दिया एक मंतरी से कहलवा दिया किसी और से कहलवा दिया और हम मना करेंगे कि भाई हम ऐसा नहीं करने जाएंगे जैसे ही सत्ता फिर वापस आती है तो वही चीज़ करते हैं जिसको इन्होंने नकारा था तो ये इनका एक पुराना सिलसिला एक पुराना तरीका है आज हमने देखा कि कितनी खतरनाक चीज कह रहे हैं कि इनके लोग कह रहे हैं कि समविधान को बदलेंगे इस समविधान ने ही आपको अधिकार दिया तो इसको बदलने का क्या मतलब है इसको बदलने का एक ही मतलब है वेहनों और भाईयों कि ये लोक तंत्र को और भी दुर्बल बनाना चाहते हैं कि इस देश की जनता को दुर्बल बनाना चाहते हैं दस सालों में उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमारा लोक तंत्र, जिससे आपके अधिकार, चाहे आदिवासियों के अधिकार हो, चाहे दलितों के अधिकार हो, चाहे किसी आम जंता के अधिकार हो, उनको मजबूत करने का काम नहीं किया है, सिरफ उनको कमजोर करने का काम किया है, और जितने भी ऐसे संस्थान है, एक जमाने में जब हम लोगों की सरकार होती थी, तो मीडिया हर रोज हमसे सवाल उठाती थी, हर रोज कहती थी कि वही सरकार ये गलत कर रही है, वो गलत कर रही है, और ये अच्छा होता है लोकतंत्र के लिए, किसी ने उन्हें टोका नहीं, किसी ने उन्हें जेल में नहीं डाला किसी ने उन्हें उनका मूँ बंद नहीं किया किसी ने उन्हें खरीदने की कोशिश नहीं की लेकिन आज जो परिस्थितियां है पूरी मीडिया बिकी हुई है पूरी मीडिया कुछ बड़े-बड़े खरब पतियों की है आपको सच्चाई दिखती नहीं है तो आपको कौन सी सच्चाई दिख रही है दो अलग सच्चाईया है एक तो आपको दिख रहा है कि जो टीवी पे दिखता है कि बड़े बड़े काम हो रहे हैं देश आगे बढ़ रहा है हमारी अर्थ व्यवस्ता बहुत तेजी से आगे ब बात होती है जब भी मोडी झीदिखते हैं केल मंच पर उनसे ये आपको पता चलता है कि कि手में कि एक संसान की कि इसकता है कि तरय बड़े नेता बन गें यही बताया जाता है दूसरी तरफ आफका जीवन 3 2 तरफ आपके रिखर दूसरी तरफ दुकान जाते हैं मेरी बेहने जाती है, कुछ खरीद नहीं पा रही है सब परिवार में सब काम कर रहे हैं चाहे महिला हो, पुरुष हो, कहीं न कहीं से नौकरी तो मिल नहीं रही है, जुगाड करके कहीं न कहीं से कमाई कर लेते हैं, मजदूरी कर लेते हैं फिर भी पूरा नहीं होता, बेरोजगारी चरम पे है, 45 सालों में सबसे जादा बेरोजगारी आज है हमारे देश में, और टीवी में आपको क्या दिखता है, सब सुंदत, सब चमकिला, आज सबसे आसान हो गया है, आदिवासियों की जमीन चीननी, जंगल चीनने, नदी से, जो नदी के साथ में लगी हुई जमीन है, उसको छीनना, खिंसा हो गई है, बहुत आपके समाज के साथ, बच्चियों की तसकरी होती है, आपका उत्पीरन होता है, कोई कुछ नहीं कहता, जगे जगे जहां इनकी सरकारे हैं, अत्याचार होते हैं आप पे, आप देखते हो आपकी सुनवाई नहीं करता, तो यह आज पूरे भारत में आदिवासी समाज के साथ हो रहा है, आदिवासी समाज लड़ रहा है, अपने अधिकारों के लिए, अपने प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं उसके खिलाफ, यहां जो आपके उमीदवार अनंत पतेल जी हैं, य बहुत चंचा है, कॉंग्रेस पार्टी के मैनिफेस्टों मतलब घोशना पत्र के बारे में, इस बार हमने इसे न्याय पत्र का नाम दिया है, न्याय पत्र का नाम इसलिए दिया है क्योंकि हम देख रहे हैं, जिस तरह से आप देख रहे हैं, और आपको अपने जीवन में म राहुल जी, कॉंग्रिस के नेता, कॉंग्रिस के हमारे अध्यक्ष महोदे जी, खरगे जी और सब नेता सब देख रहे हैं कि दस सालों में सिर्फ अन्याय ही अन्याय हुआ है आप सब के साथ, इसलिए हमने इस बार अपने घोशना पत्र का नाम ही न्याय पत्र लिखा, और राहुल जी ने एक न्याय यात्रा निकाली, जिसमें वो गौहाटी से मंबई तक चले, और कन्या कुमारी से कश्मीर तक तो पैदल चले उससे पहले, 4000 किलो मीटर, ये कहने के लिए कि अब देश को न्याय चाहिए, देश के गरीब को न्याय चाहिए, देश के किसान को न् न्याय चाहिए, देश के दलित को न्याय चाहिए, क्योंकि आपके साथ अन्याय हो रहा है, तो हमने जो न्याय पत्र बनाया है, उसमें हमने काफी ऐसी स्कीम और काफी ऐसी गैरंटी हम लाए हैं, जो हम पूरा करके आपको दिखाना चाहते हैं, आपने देखा होगा कि जह जहाँ नहीं सरकारे हैं, चाय करनाटका में हो, चाया च्छतीसगर में रही थी, चाये आज हिमाचल प्रदेश में है, तैलंगाना में है, वहाँ वहाँ जो गैरेंटी हमने चुनाव से पहले दी, उनको हम आज पूरा करके दिखा रहे हैं। आप करनाटका में किसी भी महिला से पूछ लीजिए, क्या वो फ्री में बस यात्रा करती है, वो बोलेगी कि हाँ कर रही हूँ, किसी भी महिला से पूछिए कि क्या आपको हर महीने 2000 रुपे मिल रहे हैं सरकार से, वो मना नहीं करेगी, कहेगी कि हाँ, जब से कॉंग्रिस की स तरकार आई है मुझे मिल रहे हैं तो इसी तरह से हमने खास आपके समाज के लिए कुछ हम गैरेंटीज लाए हैं हम एक विशेश बजेट आपके लिए जारी करेंगे और जो वन अधिकार का कानून है जिसमें आपको पटे जो पटे आपको मिले थे उनका फैसला एक साल के अ और आदिवासियों की जहां पे जादा जंसंख्या है उन जगों पे उन छेत्रों को हम अनुसूचित छेत्र गोशित करेंगे ताकि आपको सब सुविधाय मिले और जो मजदूरी है नियूंतम मजदूरी हम 400 रुपे की करेंगी ताकि कोई आपका शोशन न कर पाए देखिए यहां पे प्रवासि बहुत हैं मुझे याद है कोरोना के समय यूपी और बिहार के बहुत सारे लोग यहां पे फश्ट रहे थे मोदी जी की सरकार ने तो कह दिया एक दिन में कि सब कुछ लॉकडाउन हो गया है बसे बंद ट्रेने बंद दुकाने बंद और लोगों को इतनी पीड़ा हुई गुजरात से उत्तर प्रदेश तक बिहार तक पैदल निकले किसी को पता नहीं था पहुँचेंगे कि नहीं और कोई चारा ही नहीं छोड़ा मुझे याद है उस समय एक लड़का अनूप तिवारी यूपी का था चाय बेचते थे वो टीवी पे हमने उनको देखा उस समय इतनी दिक्कत हो रही थी इतना दुख हो रहा था कि सबज में नहीं आ रहा था लोगों को कि क्या करें उस समय अनूप तीवी पे आये और रोने लग गए और जब हमने ये देखा तो हमने अपने आफिस में किसी से कहा कि भाई ढूंड ये ने इनसे बात करने की कोशिश करिए हम मदब करना चाहते हैं और उनके जरिये साथ हजार सिक्टों की व्यवस्था हुई यहां से तमाम प्रवासी भाई बहन अपने घर सही सलामत पहुँच पाए तो देखिए अगर कोई नेता हो कोई राजनितिक दल हो कोई सरकार हो जिसकी नियत ठीक हो जो आपके लिए सई काम करना चाहते है तो कोई नहीं रोख सकता और अगर आपको यह परिस्थिती दिख रही है अपने जीवन में कि दस सालों से आपके लिए कुछ किया नहीं गया है तो नियत में जरूर कुछ खोट होगी वापी और सरीगाम का जवापका इंडस्ट्रियल एरिया है मैंने सुना है यहां भयावे प्रदूर्शन है और परियावरन की जो परिस्थितियां है बहुत खराब है बुनियादी सविधाय भी नहीं है मुझे बताया गया है कि वलसाट के एक हिस्से में तो मोबाइल नहीं आता पीने के पानी की समस्या है किसी को पीने का पानी नहीं मिलता अस्टोल परियोजना में पंदरा सौ करोर रुपे खर्च हुए लेकिन अभी तक पानी की सुविधा नहीं आई एक बूंद पानी नहीं मिलता आपको और तमाम ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिसके जरीए आपको बताया गया था कि आपको आवास मिलेंगे आपके लिए घर बनाए जाएंगे वो भी आज तक नहीं पूरे हुए मच्वारे भाई बहन है मेरे यहां उनके लिए कोई सुविधा नहीं है हमने अपने न्याए पत्र में खास अपने मच्वारे भाई बहनों के लिए लिए लिखा है और यह गैरंटी है हमारी कि हम आपके आईडी कार्ड की सुविधा बनाएंगे और आपके लिए और आपके जो नाओ है उसके लिए इंशॉरंस की स्कीम लाएंगे जो डीजल आपको आज इतना महंगा मिल रहा है उस पे हम आपके लिए खास सबसेड़ी लगवाएंगे देखिए इस इतिहासिक बेरोजगारी को दूर करने के लिए हमारी गैरंटी है कि जितने सरकारी पद केंदर में खाली पड़े हैं और आज तीस लाग खाली पड़े हैं उन सब को भरा जाएगा पाँच हजार क्रोड रुपे का एक फंड बनेगा ताकि जो नौजवान है अगर वो छोटा सा अपना कारोबार शुरू करना चाहता है तो उसके लिए सुविधा होगी जो बच्चे सना तक पास हैं उनको एक लाख रुपे दिये जाएंगे और एक अप्रेंटिशिप का प्रोग्राम होगा उनके लिए ताकि जब ये पास होते हैं जब इनकी शिक्षा पूरी होती है तो जब रोजगार मिलने से पहले इनको अप्रेंटिशिप मिलेगी और इ खास तोर से कॉंग्रेस के सरकार ने शुरू की और शुरू शुरू में मौदी जी ने उसको खतम करने की कोशिश की फिर उनको समझ में आया कि ये तही प्रोग्राम है तो उसको छोड़ दिया और अभी भी है उस तरह का प्रोग्राम हम शहरों में भी लाएंगे ताकि शह बात है, रोजगार दिलवाने का काम किसी ने किया नहीं है, कॉंग्रेस पार्टी क्या हमेशा प्रयास रहा है, कि रोजगार बनाए जाएं, तो कॉंग्रेस के राज में आपको याद होगा, सरकारी रोजगार मिलते थे खुब सारे, जो ये सारी जो प्राइवेट इंडस्ट है, कॉंग्रेस के ही जमाने में ही बनी और तभी सफल हुई, तो कॉंग्रेस का पूरा प्रोग्राम है, कि आपके लिए रोजगार बनाएंगे, जो ये कमर तोड़ महंगाई है, कि आज पेट्रोल 100 रुपे पार है, डीजल 90 पार है, सोना 73 हजार पार, चांदी 90 हजार पार गैस सिलिंडर का, तो पूछिए ही मत, 1200, 1300 तक आप दे रहे थे, चुनाओ आने लगा, मोधी जी ने अचानक कह दिया कि इसको 400 हो गया है, तो आप सोचिए, अगर चुनाओ के पहले 400 कर सकते थे, तो फिर आपको इतने सालों के लिए क्यों तड़प पाया है, तो आप सालो के लिए 1000 रुपए, 1100 रुपए, 1200 रुपए क्यों दे रहे थे सिलिंडर के लिए, क्योंकि जब चुनाओ आता है, तब इनको आपके प्रतिहम दर्दी आती है, बाकी समय आपके बारे में सोचते नहीं है, जब ये आते थे, चुनाओ पिछले चुनाओ के प्रचार के शक्तिमानवाला देखा, उसी तरह से आते हैं, सारी सक्ता इनके पास, अकेले अकेले ऐसे मंच पर सूपरमैन बनके, मिले क्या आपको, महंगाई मैन मिल गए, हर चीज को महंगा कर दिया, अब जब आप उनको देखेंगे मंच पर, तो याद रखिए महंगाई मैन को देख आप सूपरमैन नहीं है, और अगर इतनी ही ताकत होती इन में, जितनी ये लोग सारे कहते हैं, भाजप्पा के जो नेता हैं, कि मोदी जी में इतनी ताकत है, सारे दुनिया के जो प्रधान मंत्री है, दुनिया के जो राश्रपति हैं, इनकी तरफ देखते हैं, ये तो चा में बेरोजगारी कम क्यों नहीं की? चुटकी भर में आपकी महंगाई कम क्यों नहीं की? चुटकी भर में आपके पास पानी क्यों नहीं लाए? कभी सोचा है आपने कि आपको बताया क्या जा रहा है और वो क्या रहा है? आप जीवन क्या जी रहे हैं? देश का जो आम आदमी वह जी क्या रहा है, उसके संगर्ष क्या है, इनको तो मालूम ही नहीं है, यह तो घिर गए है सत्ता से, इनके आसपास, जो भी लोग है इनसे डरते हैं, इनको कुछ कहने से डरते हैं, देखिए हमने बहुत प्रधान मंत्री देखे हैं, परिवार में भी प्रधान मंत्री रह दो सत्ता को देखा है समझते हैं कि सत्ता में क्या होता है क्या होता है सारे चम्चे आसपास आ जाते हैं और अगर नेटा समझदार नहों अगर नेता में जादा अहनकार हो और अगर नेता अपने आपको सर्वों पर ही समझदा है तो वो नेता आस्ते आस्ते खुद भटक जाता है तो आज के दिन जब हमारे देश के प्रधान मंत्री इतने अहंकारी है आप मुझे बताईए कोई उनको कुछ कह नहीं सकता उनको कैसे मालूम होगा कि आपकी परिस्थितियां क्या है आपके बीच तो आते नहीं है आपको याद है इंद्रा जी आती थी राजीव जी आते थे मैं खुद उनके पीछे पीछे जाती थी बच्ची थी गाउं में डाट खाते थे अपने ही संसद्येक शेत्र में अमेथी की महलाएं डाट देती थी कि अच्छा है भाईया हम प्यार तो करते हैं आप से लेकिन हमारी सड़क बना दो पहले और वो नराज नहीं होते थे कभी नराज नहीं होते थे प्यार से बोलते थे कि बहन कर दूँगा मैंने इसका ओर्डर दे दिया है कुछ समय तो दे दो मुझे हो जाएगा ये थी हमारी परंपरा और ये हमारी पुरानी परंपरा है देश की इंद्रा जी तो कितना आई मैं छोटे से छोटे आदिवासी गाउं में जाती हूँ छोटे से छोटे घर में मुझे महिला मिलती है मैं बूड़ीसी बताती है कि मैंने आपके लिए आपकी दादी जी के लिए मैंने खीर बनाई थी और मुझे खुद थार्जूभ होता है कि दादी जी उस जमाने पर पहुंची कैसे हम तो हेलिकॉपक्टर लेके पिर गाडी में जाके, पिर कैसे पहुंचे है वहाँ, वो कैसे आती थी जब वो इस साधानी नहीं थे उस समें इतने, लेकिन वो पहुंच नहीं थी, क्योंकि यही हमारे देश की परंपरा रही है, अहंकार की परंपरा नहीं नहीं है, हमारे देश की जो परंपरा है महात्मा गांदी जी से लेकर सारे नेताओं की वो यही रही है कि जनता सर्वो परी है कि इस देश का किसान सर्वो परी है आज किसान को देखिए आंदोलन करता है दिल्ली आकर लाखों किसान बैट से हैं सर्दी में उनकी बिजली काटी जाती है पानी काटा जाता है, मोदी जी घर से नहीं निकलते, पूछते नहीं है, 600 किसान सहीर हो जाते हैं, कुछ किसानों को एक भाजपा का मंत्री कुचल देता है अपनी जीप के नीचे, मोदी जी फिर भी कुछ नहीं कहते हैं, सुनवाई ही नहीं होती, वो कानून तब बदले जाते हैं तब वापिस लिए जाते हैं जब चुनाओ आने लगता है बस चुनाओ की परवा है बहनों और भाईयों सत्ता की परवा है आपकी परवा नहीं है आज किसान खेती के हर समान पर GST दे रहा है इतनी महंगाई हो गई है उसके लिए कि खेती से कमाई ही नहीं हो रही है उपर से बड़े बड़े खरबपती मित्र जो हैं मोदी जी के उनको सारी खेती की सारी वो दे रखी है और बड़े बड़े उद्योग सारे दे रखे हैं देश के और देश के बंदरगा दे रखे हैं देश के एरपोर्ट दे रखे हैं सब कुछ सारी देश की संपत्ति उनको दे रखी है देश का किसान कर्ज लेता है दस हजार रुपए पचास हजार रुपए एक लाक रुपए क आसू रुकी नहीं रहे थे पिता ने एक लाख रुपए के लिए आत्मात्या कर ली खड़े हुए थे लाइन में खाद लेने के लिए कि खाद मिल जाएगी कुछ कमाई हो जाएगी तीन दिन खड़े रहे वित्रंग खेंडर के बाहर सरकारी वित्रंग के इंडर भी नहीं था प्राइवेट था क्योंकि सरकारी वाला बंद हो चुका था खड़े रहे घर नहीं आई बेटी कहती रही पादी पीलो कुछ खालो नहीं अगर मैं लाइन चोड़ूगा मुझे खाद नहीं मिले घर आते हैं कुछ नहीं मिला घर आते हैं आत्मात्या कर लेते हैं दूसरे एक किसान लाइन में ही मर जाते हैं दस हजार रुपे के लिए पचास हजार रुपे के लिए एक लाख रुपे के लिए और मोदी जी के खरबपती मित्र उनके लिए मोदी जी ने सोला लाख क्रोड रुपय माफ कर दिये सोबाश लाख क्रोड रुपय का करद उनका माफ और किसानों के लिए एक रुपया करद माफ नहीं किया कैसी सरकार चल रही है देश में अपने आप से पूछाओ कोई ये नहीं कहता कि उद्योग पतियों को आगे मत बढ़ाओ बंडा चाहिए रोजगार मिलेगा चलो आगे बढ़े लेकिन कभी पहले इस पूरे देश के इतिहास पर ऐसा हुआ है कि पांच-छे उद्योग पतियों को सारी देश की संपत्ति पकड़ा दिये देश के बैंक देश का पैसा 16,00,00,00 रुपै उनको माफ 15,000,00 करोड का गन्ने का बकाया होता था यूपी के किसानों का कोविड से पहले 15,000,00, इनको आपने 16,00,00, करोड माफ कर दिये 15,000,00 करोड का जो गन्ने का बकाया था वो भी नहीं दिया उसके बजाई 20,000 क्रोड रुपए इन्होंने ने संसस्त को बनाने में लगा दी जबकि यह अच्छा खासा संसस्त तो सोचियेropol कार सोच क्या रही है इसकी नियत क्या है किस के लिए चल रही है इस देश के घरीब के लिए चल रही है इस देश के अधिकारी के लिए चल रही है जो पेंशन मांग मांग के मांग मांग के ठक गया कॉंग्रेस की जहां जहां प्रदेश की सरकार है वहां जो पीएस लागू है भाजपा की सरकारों में लागू ही नहीं है अधिकारी घबरा रहे हैं, कहने हम नौकरी के लिए जब गए थे, तो हमें ये आश्वासन था, कि रिटायर होंगे, तो हमें पेंशन मिलेगा, कि हमारा जीवन अब सुरक्षित है, आज पर इस्थितिया क्या है, पता नहीं कि पेंशन के पैसे कहा जा रहे हैं, किसमें डाले जा रहे हैं, घबराहत होती है, तो हर स्तर पे आप देखिए, चाहे किसान के साथ, चाहे अधिवासी के साथ, चाहे दलित के साथ, चाहे महिलाओं के साथ, हर स्तर पे जूट का बोल बाला है, बस हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम महिलाओं का को स्वतंत्र बनाएंगे, य करेंगे पैरों पे खड़ा करेंगे कुछ नहीं हो रहा है महिलाओं पर अत्याचार होता है मोदी जी मूँ फेर लेते हैं कि बार-बार हमने यहीं देखा हाथ रस में हुआ पलक भी नहीं जबका है उन्नाव में हुआ जिसने अत्याचार किया उसको बचाया उसके बाद ओलिम्पिक वाले जो हमारी मेडलिस्ट है जब ओलिम्पिक का मेडल जीत के आई तब मोदी जी ने घर बुलाया चाय पिलाई फोटो किचवाई जब वही लड़की सड़क पे बैठके कहती है मुझे न्याय चाहिए मेरे सा गलत हुआ है मेरे साथ अत्याचार हुआ है मोदी जी का घर एक किलोमीटर दूर भी नहीं है निकल के भी नहीं आते उसको तब बुलाते नहीं है चाहे पर फिर पूरे देश के सामने बड़े-बड़े मंचों पर सारी भाजप्ता की महिला नेत्रियां मोदी जी पर माला ल मिलेगा ही नहीं उन नाम के वास्ते दिया है स्कीम जो दी है आपके विकास के लिए नाम के वास्ते हैं अगर नाम के वास्ते नहीं होती तो आपको दिखती ना जमीन पे तो आपके जीवन में तरक्की आती वहां 16,00,00 क्रोड रुपए देश के दे दिये संपत्ती दे दि हवाई अड़े दे दिये यहां क्या दिया पाँच किलो राशन का बोरा और इस पाँच किलो राशन के बोरे पे कहते हैं कि आपका भविष्य बनेगा किसने दे दी इनको ऐसी हिम्मत राशन अच्छा है सबको मिलना चाहिए लेकिन क्या आप अपने नौजवान बच्चों का भविष्य इस राशन के बोरे पे बना सकते हैं नहीं बना सकते हैं कल मुझे कोई बोलेगा ऐसे कि भाई बेटा काम न करे हम पाच किलो राशन देते रहेंगे लड़ बड़ूंगी मैं क्योंकि हम सब चाहते हैं कि हमारे बच्चे बड़े हों काम करें रोजगार करें कमाई करें भविष्य उनका उजवल रहें आज कुछ काम करें कल प्रमोट होके कुछ और करें कुछ बड़ा करके दिखाएं और हमारे देश की सरकार में हमारे सबसे बड़े जो प्रधान मंत्री जी है जिनके पास इतनी सत्ता है उन्होंने ये कह दिया कि बस पाच किलो राशन लो चुप रहो और कोई अधिकार नहीं है तुमारा तुमारे लिए और कुछ नहीं है सब अडानी जी अंबानी जी और मेरे सारे दोस्तों के लिए आपके लिए नहीं है ये है आज की परिस्थिती तो जब मैं कहती हूँ कि ध्यान से इन बातों को समझो तो मेरा मतलब ये है कि जो आपका जीवन है न वहीं सच्चाई है और कोई सच्चाई नहीं है और ये जो है ये बात जो है गहरी बात है ये हिंदु धर्म की पुरानी परंपरा है जितने भी संत महात्मा रहें वो समयचा यहीं कहते थे अपनी सच्चाई देखो अपने अनुभव पर उत्रो मैं कोई संत महात्मा नहीं हूँ लेकिन यहां खड़े होकर एक जिम्मेदारी तो महसूस करती हूँ आपके प्रति मेरे परिवार के सदस्यों ने अपना जीवन दिया इस देश के लिए आपके पूर्वजों ने सवतंत्रता अंदोलन में अपना खून पसीना बहाया एक जिम्मेदारी है हमारी हमारी आपक के प्रती और आपकी अपने देश के प्रती कि हम सचाई को पहचाने तो जैसे मैंने कहा सचाई वही है जो आप जी रहे हैं अगर आपके जीवन में दस सालों से तरक्की नहीं आई तो मोदी जी यहां खड़े होके कुछ भी कह लें मैं आपको गैरंटी करके कह सकती हूँ अगर आप फिर से इनको लाएंगे पांच साल और कुछ नहीं होगा आपके जीवन में कोई तरक्की नहीं आएगी वही के वही रहेंगे आप वही पांच किलो राशन कोई रोजगार नहीं महंगाई कम नहीं होगी चुनाव खतम होगा वही 400 का सिलिंडर 1200 पे वापिस आज हते हैं हमने कह malt होगी व아서 जाए का मुखत जाएगा तर जीवन मğ टर्श सरारा है कि आपके कर्ज माफ करने के लिए स्थाई आयोग कहने ताकि जब जब आप कर्ज में होंगे तो कोई सरकारी ओर्डर की ज़रूरत नहीं होगी उस आप उस आयोग में जा पाएंगे कहेंगे कि यह मेरा इतना कर्ज है और आपकी मदद होगी हम कह रहे हैं कि किसानों के लिए और सारे सब लोगों के लिए हम स्वास्त भी मा लाएंगे 25 लाग की जिससे स्वास्त की जो सुविधाएं हैं आपको 25 लाग तक सारी सुविधाएं मुफ्त मिलेंगी राजिस्थान की समारी सरकार थी राजिस्थान में ये करके दिखा हमारी सरकार ने हम ऐसे नहीं बोल रहे हैं जिस तरह से आपके सामने वादे किये जाते हैं, जैसे मैंने कहा, आज सब खरबपतियों के लिए हो रहा है, इस बीच मोदी जी क्या कर रहे हैं, लोग तंत्र को कमजोर कर रहे हैं, हर स्तर पर, जैसे मैंने पहले कहा, आपके अधिकारों को कमजोर कर रहे हैं, और विपक्ष के जो जितने भी नेता है सब भ्रश्ट हैं चिर्फ मोदी जी ही मांदार और पाक हैं बस कॉंग्रेस पार्टी के तो बैंक के खाते बंद करा दिये इनोंने दो मुख्यमंत्री जेल में डाल दिये संसत से मेरे भाई को बाहर तो निकाल ही दिया था उनके साथ साथ देश सोगते के तकरीबन संसर निकाल दिये इस सेशन में बाहर निकाल दिये इनके पास अपार धन है इकठा कर लिया है इनोंने अच्छी अच्छी स्की में ये लाए ब्रश्टाचार करने के उसके बारे मैं आपको बताऊंगी अपार धन इकठा कर लिया है अपार मीडिया का साथ है और अपार सत्ता है। तो मैं चाहती हूँ कि आप पहचाने कि आज देश में एक तरफ ये अपार मीडिया, ये अपार सत्ता, ये अपार धन और दूसरी तरफ सत्य की लड़ाई है दूसरी तरफ सचाई है दूसरी तरफ हम सब लड़ रहे हैं आपके लिए कि आपका म्जोर नहों और आपका लोकतंत्र बना रहे ताकि आपके अधिकार इस देश में हमेशा बने रहें और मजबूत रहे इन्होंने ब्रश्टाचार की एक बहुत बढ़िया स्कीम निकाली Electoral Bond की स्कीम, स्कीम निकाली इन्होंने स्कीम थी क्या, कि जो भी चंदा देगा उसका नाम गुप्त रहेगा तो बड़े बड़े उद्योगपतियों ने इनको चंदा दिया, सबको चंदा दिया ये नाम गुप्त रहे सुप्रीम कॉट में केस लग गया, सुप्रीम कॉट में जजों ने कहा कि ये सब गलत है ये सूची आप जारी करो, सार्वजनिक करो इसको सबको दिखना चाहिए कि किसने कितना दिया और किसको दिया है तो सब सच्चाई बाहर निकल आई सच्चाई क्या थी बैनों और भाईयों सच्चाई ये है कि इन्होंने चंदा जिस जिस से लिया है कुछ लोगों पे छापा मार के लिया पहले छापा माला, चंदा ली, पीछे हट गये, केस डाला, चंदा ली आ, केस बन्ग, ऐसे ऐसे लोगों से चंदा लीआ, कंपनियों से, यहाँ पे आपका एक पुल गिरा था घुजरात में, आपको याद है, उस कंपनी से भी चंदा लीआ है, आपको कुरोना की वैक्सीन ल आज सामने आगया आया है, सामने आया, तो हर मंच पे खड़े हो के ऐसा कहने लगे, कि हमने तो इसको पहली बार देश में ये सूची पारदर्षी हुई है, पहली बार हमारी वजे से पारदर्षी हुई है, अरे, भाई, स्कीम गुप्त बनाने की स्कीम तो तुम्हारी थी, अब जज ने बोला पारदर्शी करो, पारदर्शी कर ली, अब कह रहे हो कि आप ही ने पारदर्शी बना दी है, जूटों का तो सिलसिला बंदी नहीं होता, हर स्तर पे जूट, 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 अब आज कल पता नहीं क्या हो गया है प्रधान मंत्री जी को, घर में शादी होती है, हर परिवार में ऐसा होता है, शादी होती है, तो शादी के समय, आपने देखा होगा, मैंने बहुत बार देखा है कि हमेशा एक अंकल जी होते हैं, तो कोने में बैठ जाते हैं और अपना छोटा सा दर्बार लगाते हैं, लगाते हैं कि नहीं, होते हैं ना, जो भी बार हो रहा होता है, वो कहता है कि सुनू मैं अंकल जी क्या कह रहे हैं, जाके सुनते हैं कि अंकल जी क्या कह रहे हैं, आज कुछ ना कुछ नया तो लाएंगे, और अंकल जी सबको अपना ग्यान देते रहते हैं, देते हैं कि नहीं, है ना, अब आप बताओ, एक दिन अब जब सरकार आएगी ना कॉंग्रेस की तो X-ray की मशीन लाकर तुमारे घरों में जो बक्से पड़े हैं और जो घरों में तुमने छोटा अपना बचत अपनी की हुई है या तुमारी महिलाओं के जो मंगल सूत रहे हैं उसको X-ray से निकाल के ये सरकार चोरी कर लेगी और किसी और को दे देगी है हस रहे हो ना मान लो किसी चाय के दुकान में या किसी शादी में किसी ग्यान देने वाले अंकल ने ऐसी बात कह दी हो तो आप क्या कहते हैं आप कहते कि भी आज तो अंकल ने बहुत बड़ी बात कर दी खूब गहरी साजिस निकाल दी हसते ना हसते कि नहीं हसते हैं आप कहते हैं कि क्या बख्वास कर दें अंकल कुछ नया सोचो अब देश की परिस्थिती यह हो गई है कि उसी तरह से देश के सबसे बड़े प्रधान मंत्री जी जो सबसे बड़ा पद ले रखें हैं देश में जिनके पास सबसे ज्यादा सत्ता है उस पद क की गरिमा को उस पद की गंभीरता को आधार बनाकर ऐसी बक्वास की बातें आपके सामने कि तो वह सोच रहे हैं क्योंकि प्रधान मंत्री है क्योंकि पद है क्योंकि पद की गंभीरता है वो सोच रहे हैं कि मैं ऐसा ही फिजूल की बाते करूंगा और पब्लिक सोचे कि यह सच है, यह सच हो सकता है, आप सोचिए, यह सच हो सकता है, कि कोई ऐसा राजवीतिक दल सरकार बनाएगा, जिसमें एक्स रे लेके आपके घर के अंदर घुज कर, आपके गहने निकाल के किसी और को दे देगा, यह सच हो सकता है, अरे क्या इनको समस्या हो गई है हमारे नियाए पत्र से, क्या समस्या हो गई है, हम नियाए कह रहे हैं इसलिए, हम नियाए दिलवाएंगे इसलिए, क्योंकि हम कह रहे हैं हम महिलाओं को एक साल, हर साल महिलाओं को एक लाक रुपए देंगे, क्योंकि हम कह रहे हैं, कि यह ज इन से आपको रोजगार मिलेगा, हम कह रहे हैं कि जो बच्चे सना तक पास हैं वो भटकेंगे नहीं, रोजगार ढूंडने के लिए हम उनको अपरेंटिस्शिप देंगे, एक लाक रुपए सालाना की कमाई देंगे जब तक उनको नौकरी नहीं मिले, हम कह रहे हैं कि किसान लेंगे, हम गहने लेंगे, अरे भाया, सत्तर सालों से देश स्वतंत्र है, पच्पन सालों से इस देश में किसकी सरकार रही, बताईए, जोर से, कॉंग्रेस की सरकार रही, कभी किसी सरकार ने ऐसी कोई स्कीम निकाली, जिससे कोई X-ray मशीन आपके घरों में आकर आपके गहने ले जाए, बताईए, तो क्या हो गया है, मोदी जी को, कॉंफिडेंस तो नहीं हिल गया है, घबरा तो नहीं रहे हैं कि बहकी बहकी बाते कर रहे हैं हर जगे जाके, मतलब मैंने कल टीवी चलाया, मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि यह देश के प्रधान मंत्री बोल दिया होगा, फिर दोबारा मैंने किसी दूसरे चानल पर देखा कि भाई यही कह रहे हैं, फिर मैंने सुना एक्सरे मशीन, मंगल सुथ, पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, फिर आगे जाके कुछ और भटकी बटकी बाते कहने लग गए, तो क्यों कर रहे हैं यह, कभी सोचा हैं आपने, क्या सोचा है, उमर का तकाजा यह भी है, कभी आपने सोचा है, कि आप का यह जो वोट है, कितना कीमती है, कितना कीमती है, इस से पाथ सालों का भविश्य बनने जा रहा है इससे आप तैय कर रहे हो कि अगले पाथ सालों में ग्यास सिलिंडर कितने का मिलेगा इससे आप तैय कर रहे हो कि कोई जब दुकान जाओगे कि खरीद पाओगे कि नहीं इससे आप तैह कर रहे हो कि अपने नौजवान बच्चों को रोजगार मिलेगा की नहीं इससे आप तैह कर रहे हो कि ये महान देश जिसके लिए लोगों ने खून दिया लोगों ने महनत की बनाने के लिए इसका भविश्य क्या होने जा रहा है और आज तो हम इस जगे पहुँच गए हैं कि 10 साल इनकी सरकार चली है मुझे नहीं लगता कि 5 साल और ये देश सह पाएगा अब तक तो सह लिया, अब सम्विधान बदलने की बाते हो रही है कहरें 400 पार हम सम्विधान बदल देंगे क्या करने जा रहे हैं क्या पता आपके सामने तो एक काम की बात नहीं करते एक बार आपके रोजगार की बात नहीं करते एक बार महंगाई की बात नहीं करते एक बार स्विधाय की बात नहीं करते एक बार आपके बच्चों को कैसे शिक्षित करेंगे यह नहीं करें सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ बार पूछ यह ना इनसे IIT किसने बनाई इन्होंने बनाई कितनी ठीक है Congress ने बनाई इनसे पहले इनके काल में कितनी नहीं बनाई AIMS कितने बनाई नोने हस्पताल कितने बनाई पाठशाला कितने बनाई रोजगार कितने दिलवाए कितने लोगों को गरीबी रेखा से उपर लाए कभी नहीं कहेंगे क्योंकि कुछ है ही नहीं कहने वाला कहने का कुछ है ही नहीं किया ही नहीं बस यही करते रहे, बड़े-बड़े event, बड़े-बड़ी महलों में जाके किसी राष्टपती से मिलना कहीं, दुनिया भर में कहीं घूमना, यही करते रहे, अब time आ गया है report card का, time आ गया है, पाथ सालों से तो आप कुछ भी करते रहे, आपसे किसी ने पूछा नहीं, अब जनता कह रही है, कि भई बताओ क्या किया, तो अब धबराट हो रही है, अब बहकी-बहकी बाते, वही हिंदू-मुसल्मान, वही इधर-उधर की बाते, वही विश्व गुरू, वही दुनिया के सबसे बड़े नेता हैं मौती जी, अरे क्या लेना देना आपको, कि कितने बड़े नेता है, अगर इतने बड़े नेता आपको पानी नहीं दिलवा सकते, आपका घर नहीं बनवा सकते, आपको रोजगार नहीं दिलवा सकते, तो हमें क्या माफी मांगनी चाहिए इन से, कि हमने रोजगार की बात उठा ली, कि हमने महंगाई की बात उठा ली, कि हम लग रहे हैं आपके हकों के लिए कि हम कह रहे हैं कि इस देश को हम खतम नहीं करने देंगे तुम्हें माफी मांगे ये आप से मांगे हर बार मंच पे आए माफी मंगवाओ कि हमारे सामने खड़े होकर आपने ऐसी उल्टी शुल्टी बातें आपने ऐसी हलकी बातें कैसे कर डाली आप माफी मंगवाओ पूछो इन से कोई जिम्मेदारी नहीं होती प्रधान मंत्री की देश के प्रती कोई जिम्मेदारी नहीं होती जंता के प्रती के जंता के सामने मंच पे खड़े हो सच बोलो यही जिम्मेदारी होती है यह दिल में लेके यह जिम्मेदारी उठाते हैं प्रधान मंत्री मैंने देखे हैं ऐसे प्रधान मंत्री और मैं यह नहीं कह रही हूँ कि सिर्फ मेरे परिवार के सदस्य थे हाँ इन्राजी थी मर गई देश के लिए शहीद हो गई देश के लिए हाँ राजीव जी थे टुकडों में घर लाई मैं उनको शहीद हो गए इस देश के लिए लेकिन मनमौन सिंग जी भी थे जो क्रांती लाए इस देश में कॉंग्रेस पार्टी को ना देखे तो वाचबाई जी भी थे जो सब यह इनसान थे कम से कम और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि यह देश का पहला प्रधान मंत्री होगा जो आपके सामने इस तरह से जूट बोलता है जिसके दिल में इतनी भी भावना नहीं है कि मैं जनता के सामने बोल रहा हूँ मेरे मूँ से सच निकलना चाहिए इन्होंने कितनी गाली दी हमारे परिवार को इससे हमें कोई परवा नहीं है किसी को नहीं छोड़ा मा को नहीं छोड़ा पिता को नहीं छोड़ा दादी को नहीं छोड़ा दादा को नहीं छोड़ा पर राजा को नहीं छोड़ा, भाई को नहीं छोड़ा, पती को नहीं छोड़ा, कोई बात नहीं करते रहें, 56 इंज का इनका सीना नहीं है, इनका सीना नहीं है, लोहे के सीने हैं हमारे, करते रहें, लेकिन देश के सामने इस तरी के जूट बोलना, इस तर पे आना, देश के स हमने कि कोई राजनीतिक दल आके X-ray लेकर आपके घर में गुश के मतला मजाक की बात है तो मैं सिर्फ एक आग्रह करने आई हूं आपसे कि इस बार जो आपका वोट है न तो किसी नेता के पक्ष में नहीं किसी पार्टी के पक्ष में नहीं ये वोट आपका वोट है अपने देश को दो इंडिया को दो गटबंदन का नाम भी इंडिया है लेकिन आप सोचिए ये आपका देश है, ये आपका देश है, अपने देश को अपने दिल में रखो, समझो कि आज वो पल आ गया है, कि आपको अपने आगे देखना है, सिर्फ अपना नहीं, सिर्फ अपने परिवार का नहीं, अपने गाव का नहीं, अपने घर का नहीं, अपने शहर का नहीं, अपन इतना कीमती है, इसको व्यर्थ मत करो, व्यर्थ मत करो, ऐसी फिजूल की बातों पे अपना वोट मत दो, वोट अपना है, अपने काम पे दो, रोजगार पे दो, महंगाई बढ रही है, उसको कम करने के लिए दो, महिलाओं की सुरक्षा के लिए दो, महिलाओं अपने पैरों पे खड़े हो उसके लिए दो, आदिवासियों के लिए क्या करेगी सरकार उसके लिए दो, दलेतों के लिए क्या करेगी सरकार उसके लिए दो, ये वोट देश की जंता के लिए जाना चाहिए